Friends, welcome to my channel. इस वीडियो में हम कंटिन्यू uh, करते हैं हमारे पिछले सेकंड वीडियो को, जो कि था chapter16 का साइंस का क्लास सेवन्थ का water चैप्टर। इसको हम कंटिन्यू करते हैं। अब हम इसके बारे में, uh, इसमें आज हम पढ़ेंगे डेप्लीशन ऑफ water टेबल के बारे में। अभी हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था water टेबल क्या होती है, जब हम ज़मीन की खुदाई करते हैं जहाँ पर हमें पानी मिलता है, ठीक है, पानी जहाँ पर से हमें मिलना शुरू हो जाता है वो ऊपर की लेयर को बोलते हैं water टेबल। तो ये water टेबल जब हम खुदाई करते रहते हैं तो नीचे और नीचे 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 चली जाती है, यानी कि हमें और खुदाई करनी पड़ती है water टेबल तक पहुंचने के लिए। तो ये डेप्लीशन जो है ये कैसे होता है? Water drawn from under the ground gets restored by seepage of rain, rain water, ठीक है। तो ये बना कैसे, आपको पता है कि नीचे ज़मीन के पानी पहुंचा कैसे है। जो रेन water था वो रिस रिस के नीचे चला गया, इन्फिल्ट्रेट होके चला गया है नीचे। तो water table does not get affected as long as we draw as much water as is replenished by the natural process. जितना पानी हमने निकाला अगर उतना ही रेन water से भर गया तो ये water टेबल जितना था उतना ही रहेगा, ठीक है। लेकिन जितना पानी भर रहा है उससे ज़्यादा अगर हम निकाल लेंगे तो water टेबल ऑब्वियसली नीचे चला जाएगा, ठीक है। However water table may go down if the water is not sufficiently replenish, ठीक है। रिप्लेनिश होना ज़रूरी है, यानी उतना ही जितना हमने यूज़ किया वापस उस जगह पर भरना भी ज़रूरी है। This may happen due to many reasons, ऐसा बहुत सारे रीजन से हो सकता है। इंक्रीजिंग हो सकता है कि पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई हो तो पानी की नीड ज़्यादा होगी तो ज़्यादा खुदाई करनी पड़ जाएगी, ज़्यादा पानी निकालना पड़ जाएगा, इंडस्ट्रीज़ ज़्यादा बन जाएंगी और एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ अगर ज़्यादा बन जाएंगी। तो ये कुछ कॉमन फैक्टर्स हैं जो कि water टेबल को अफेक्ट करते हैं कि वो कैसे डिप्लीट होती है। Scantily, scanty rainfall is another factor. हो सकता है पानी, हमने तो अभी यूसेज पे जोर दिया, हो सकता है कि जहाँ से सप्लाई होती है पानी की वही कम हो, तो स्कैंटी रेनफॉल जो कहीं कहीं आजकल कई बार पानी पूरी बरसात में पानी नहीं आता, तो वो भी एक अलग फैक्टर हो सकता है, इससे भी water टेबल डिप्लीट हो सकती है। Yet another factor affecting water table could be deforestation. एक और कारण हो सकता है, देखिए जब पेड़ खड़े होते हैं ना तो जब पानी बह के आ रहा होता है तो पेड़ क्या होता है उस पानी को आगे जाने से रोकते हैं। तो जब पानी एक ही जगह पर रुके रह जाता है तो वो ज़मीन के नीचे जाता है। लेकिन अगर पानी को रोकने के लिए पेड़ ही नहीं होंगे तो वो पानी रुकेगा कैसे, रुकेगा नहीं तो अंदर जाएगा कैसे, ठीक है। तो इसलिए जो हम डिफॉरेस्टेशन यानी पेड़ों को काटते हैं उसकी वजह से भी ये water टेबल क्या होता है, water की सीपेज को रोकता है, ठीक है। तो हम पानी, हमारा जो अंडरग्राउंड water कम आ, मिलता है हमको, ठीक है। तो पहला फैक्टर है इंक्रीजिंग पॉपुलेशन। इंक्रीजिंग पॉपुलेशन का मतलब है कि आपको डिमांड ज़्यादा बढ़ गई है पानी की, ठीक है। यानी कि अब आपको ज़्यादा घर बनाने पड़ेंगे, ज़्यादा शॉप्स खुलेंगी, ऑफिसेज, रोड्स, पेवमेंट्स, ज़्यादा पोल्यूशन, ज़्यादा पॉपुलेशन की नीड पूरी करने के लिए। This decreases the open areas like parks. तो अब क्या होगा, ओपन एरिया नहीं होंगे, पार्क नहीं होंगे, प्लेग्राउंड नहीं होंगे, इसकी वजह से क्या होगा, रेन water कहाँ पे रुक के नीचे ज़मीन पे जाएगा कैसे हो, सब जगह घर ही घर होंगे तो कहाँ जाएगा। अगर कहीं पार्क होते, खुली जगह होती तो वहाँ पानी इकट्ठा होता, इकट्ठा होता फिर ज़मीन के नीचे जाता। लेकिन ऐसी जगह जब कम हो जाएंगी तो कैसे जाएगा वो अंदर।
तो what could be the consequence, इसका प्रभाव क्या हो सकता है? रिकॉल कीजिए आप, पक्का floor does not allow water to seep in easily. ठीक है, अगर हम ज़मीन पर सीमेंट का पक्का घर बना दें तो उससे क्या होगा, पानी नीचे जा ही नहीं पाएगा, क्योंकि उसके अंदर जो जितने भी मिट्टी के छेद होते हैं, वो जो पोर्स होते हैं, वो बंद हो जाते हैं। वाइल इन ग्रास लॉन, लेकिन अगर घास का लॉन होगा तो उसमें water एक सेकेंड में ही अंदर चला जाएगा। ठीक है, तो moreover a huge amount of water is required for construction work. आपको पता है ज़्यादा लोग होंगे तो ज़्यादा घर बनेंगे, रोड्स बनेंगी, तो कंस्ट्रक्शन
के लिए बहुत पानी की ज़रूरत होती है। Often ground water is used for this purpose, तो ग्राउंड water को इसी पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है। So on the one hand we are consuming more ground water, एक तरफ तो हम ग्राउंड water को बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं और दूसरी तरफ हम क्या कर रहे हैं, पानी को अंदर जाने से भी रोक रहे हैं। ठीक है, this results in depletion of water table, इसकी वजह से पानी डिप्लीट होता है, water टेबल नीचे जाता है।
Fact, the water table in some parts of many cities has gone down to alarmingly low levels. किस कुछ सिटीज़ में तो बहुत नीचे चला गया। अब लोग क्या करते हैं, बोरिंग करवाते रहते हैं, करवाते रहते हैं, घंटों लग जाते हैं, water टेबल तक वो पहुंच ही नहीं पाते, और क्योंकि बोरिंग से उन्हें पानी वहीं तक खुदाई करनी पड़ती है, लोग दो खर्चा भी ज़्यादा करना पड़ जाता है क्योंकि बोरिंग ज़्यादा नीचे करनी पड़ जाती है। ठीक है, अब है इंक्रीजिंग इंडस्ट्रीज़, ये भी एक रीज़न है। Water इंडस्ट्रीज़ बहुत यूज़ करती हैं। Almost everything that we use needs water somewhere in its production process. ठीक है, कुछ भी प्रोडक्शन अगर होगा किसी भी चीज़ का तो उसमें पानी ज़रूर चाहिए होगा। And number of industries is increasing continuously. Industries तो बहुत ज़्यादा लगातार बढ़ती जा रही हैं आज की नीड को, बढ़ती हुई पॉपुलेशन की नीड को पूरी करने के लिए। Water use by most of the industries is drawn from the ground. ठीक है, जितना भी इंडस्ट्रीज पानी यूज़ करती है मोस्टली वो ज़मीन से ही निकाला जाता है। एक्टिविटी 16.4 है, name some industries familiar to you. आप कुछ इंडस्ट्रीज़ जिनके बारे में जानते हैं उनके नाम बताइए। एक लिस्ट बनाइए प्रोडक्ट्स की जो कि वो बनाती हैं, आप जो डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, और अपने टीचर और पेरेंट्स से डिस्कस कीजिए कि how the growing industrial activities responsible for the depletion of water table. ठीक है, अब है agricultural activities. Majority of farmers क्या होते हैं, वो बारिश पे डिपेंड होते हैं कि उनको फसलों को पानी किससे मिलेगा, बारिश से मिलेगा। इरिगेशन सिस्टम जैसे कैनाल्स है वो कुछ जगह पर ही अवेलेबल है। यहाँ तक कि ये जो सिस्टम है ये पानी की कमी की वजह से बहुत ज़्यादा सफ़र करता है क्योंकि इरेटिक रेनफॉल होती है, पानी की बहुत कमी होती है, बारिश नहीं होती कई कई जगह पर कई कई सालों तक भी। देयरफॉर फार्म फार्मर्स क्या करते हैं, उन्हें ग्राउंड water निकाल लेते हैं इरिगेशन के लिए, हैंडपम्प यूज़ करते हैं मोस्टली। ठीक है, सॉरी हैंडपम्प बोल रही हूँ मैं, वो ट्यूबवेल यूज़ करते हैं। Population pressure on agriculture forces increasing use of ground water. तो पॉपुलेशन बढ़ने से खेती भी ज़्यादा करनी पड़ेगी और उसकी वजह से ग्राउंड water पर भी प्रेशर पड़ेगा। Rainfall is sorry day to day by day, this results in depletion of water table. अब है Distribution of water. Distribution of water over the globe is quite uneven. ठीक है, हर जगह पर पूरे वर्ल्ड में सब जगह एक जैसा पानी अवेलेबल नहीं है, एक जितना पानी अवेलेबल नहीं है। कुछ प्लेसेस में ज़्यादा पानी है, पानी से भरी हुई है वो जगह, और दूसरी तरफ कुछ डेजर्ट्स बन गए हैं जिसमें बहुत कम रेनफॉल होती है। इंडिया एक बहुत वास्ट कंट्री है और रेनफॉल हर जगह सेम नहीं है। कुछ रीजन्स में बहुत ज़्यादा बारिश होती है इसलिए, और कुछ जगह में बहुत कम रेनफॉल होती है। जहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है वहाँ फ्लड्स आ जाती हैं, और जहाँ बारिश बिल्कुल नहीं होती वहाँ पर सूखा पड़ जाता है। इसलिए कुछ रीजन्स जो हमारे कंट्री में हैं वहाँ पर बाढ़ आई हुई होती है और कुछ जगह पर सूखा पड़ जाता है उसी जग, उसी टाइम पर। एक्टिविटी 16.5 में क्या है, यहाँ पे रेनफॉल मैप है इंडिया का 16.8। ये देखिए आप यहाँ इसको ऑब्जर्व कीजिए, यहाँ पर आपको बताया गया कि किस किस जगह पर कितने कितने सेंटीमीटर रेन होती है। ठीक है, आप इसको देखिए, आप अपने एटलस को लेके बैठिए कि कौन कौन सा रीजन कहाँ पड़ता है, तो आपको पता चलेगा कि कहाँ पर कितनी बारिश होती है। मैप पर लोकेट कीजिए जहाँ पर आप रहते हैं। Are you blessed with sufficient water rainfall, तो क्या आप यहाँ मैप से देख के पहचानिए कि आप जहाँ रहते हैं वहाँ पर सफिशिएंट रेनफॉल होती है। तो it may be possible that we are living in an area, हो सकता है कि हम ऐसी जगह रहते हो जहाँ पे सफिशिएंट रेनफॉल होती हो लेकिन तब भी पानी की कमी हो। तो इसका मतलब है कि पानी का मैनेजमेंट ठीक से नहीं हो रहा है। तो मैनेजमेंट क्या है, ये पानी का एक नया टर्म है। अब पानी को मैनेज कैसे करना चाहिए ये हम सीखेंगे अगले वीडियो में। ठीक है, अभी के लिए इतना ही रखते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much.